आज कर हम सभी के पास लैपटप होता है चाहे वो कॉलेज का काम हो या ओफिस का काम हो या मल्टीमेडिय का काम हो लैपटप की एक अच्छी बात यह है कि लैपटप में मुबाईल ती तरह ज़्यादा तर चेंजिस नहीं होते हैं मतलब कि आपके पास अगर एक लैपटप है तो आप 3-4 साल आराम से चला सकते हो और अगर जादा यूज नहीं है तो आप 6-7 साल भी चला सकते हो लैपटप में से प्रोलम जी होता है कि एक लेड़ साल भाद आपके नहीं क्य्ट पकी जो बैटरी होती है तो प्सका यीली नहीं होते है। लाप चलिए आ इसको charging निकालते नहीं है जब तक हम काम बंद न करें और laptop को switch off ना किया जाए। इससे क्या होता है कि तीन गंदे का जो टाइम होता है इसको बैटरी तो चार्ट हो जाते हैं लेकिन प्रोबले में होता है कि आपको बैटरी की चार्चिन जब कम होने वाली है तभी और जब ज़्यादा होगी तो दोनों केसिस में आपको एक रिमाइंडर आएगा और एक एलाम बजने लगए लैप्टॉप की साइड में जिससे क्या होगा कि आपको तुरण पता चलेगा और आपको स्विच बंद कर इससे यह होगा कि आपकी लैप्टॉप की बैटरी है उसकी आयू बढ़ जाए क्योंकि ज्यादा तर और चार्ज की वेज़े से यह बैटरी खराब होती है तो इससे बढ़ जाएगी अब यह जो सौफटर मैं बता रहा हो यह सौफटर बहुत ही चोटा है और आपको लैप्टॉप की बैटरी टैन परसंट हो गई होगी जब आपको चार्जिंग पर लगाना है तो यहां पर एक मैसेज आ जाएगा बैटरी लिमिटर करको और एक अलाम बजने लगेगा और वैसे सेम दब्य परसंट जब आपकी हो जाएगी तब बजने लगेगा इससे क्या होगा कि हमें जब भी पता चलेगा कि हमारी बैटरी अब ज्यादा हो गई है या कम होने वाली है तो आपको मैसेज आ जाएगा तो आपको उसको निकाल देना है एक प्रैक्टिस से क्या होगा कि कंटीडियू आपकी बैटरी जो और चार गंटे वो बच जाएगी और इसका टाइम जो एक मतलब की जो बैटरी की कैपेसिटी अब बढ़ जाती है और यह सौफटर में इसलिए आपको बता रहा हूँ कि यह सौफटर में रेगिलर पे यूज करता हूँ यह सौफटर एकदम छोटा मतलब 4 MB का सौफटर है इसमें कोई एड़टाइजमेंट भी नहीं